हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंशु आपकी हिंदी टीचर। आज हम लोग क्लास थर्ड का चैप्टर थर्टीन मिर्च का मज़ा के प्रश्न उत्तर को देखेंगे और समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग हेडिंग दे, हेडिंग देख रहे हैं, सही सवाल। तो प्रश्न है, काबुली वाले ने कहा, अगर यह लाल चीज़ खाने की है तो मुझे भी दे दो। उस सब्जी बेचने वाली ने कहा, हाँ ये तो सब खाते हैं, ले लो। इस तरह बेचारा काबुली वाला मिर्च खा बैठा। तुम्हारे हिसाब से काबुली वाले को मिर्च देखने के बाद क्या पूछना चाहिए था? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, काबुली वाले को मिर्च देखने के बाद यह पूछना चाहिए था कि क्या यह मौसमी फल है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप हेडिंग देख रहे हैं, जल या जल। मुंह सारा जल उठा और आंखों में जल भर आया। यहाँ जल शब्द को दो अर्थों में इस्तेमाल किया गया है। एक जल मीन्स जलना या तीखा और दूसरा जल मतलब पानी, यानी एक शब्द को दो तरह से इस्तेमाल किया गया। इसी तरह नीचे दिए गए शब्दों के भी दो अर्थ हैं। इन शब्दों का इस्तेमाल करते हुए एक एक वाक्य बनाओ, पर ध्यान रहे वाक्य में वह शब्द दो बार आना चाहिए, दोनों बार उस शब्द का मतलब अलग निकालना निकलना चाहिए। जैसे ऊपर दिए गए वाक्य में जल, जैसा कि ऊपर दिया हुआ है ना, जल या जल, मुंह सारा जल उठा यानी जलन होने लगा मुंह में और आंखों में जल भर आया, यानी कि जल मतलब पानी भर आया। तो हम लोग एक शब्द को दो तरह से इस्तेमाल किए और ये दोनों का मतलब अलग-अलग निकला। वैसे ही हम लोग हार, यहाँ पर देखिए जैसे हार है तो इसका हम लोग बनाएंगे वाक्य, उसने हार कर भी अपने गले में हार डलवाए। हार मतलब क्या है, जो हारना और जीतना शब्द होता है वही हार। और एक गले में हार डलवाए, एक हार का मतलब जो माला या हार पहना जाता है वो हार हुआ। तो उसने हार कर भी अपने गले में हार डलवाया। अब दूसरा शब्द है आना। पहले चवन्नी में चार आना होता था, मगर अब अंदर मत आना। चवन्नी मतलब चार आना, उसमें चार आना उसका मतलब हुआ, मगर अंदर मत आना मतलब अंदर रूम में या कहीं भी अंदर मत आना। तो दो अर्थ इसके हो गए। अब अगला शब्द है उत्तर। सूरज उत्तर में निकलता है और तुम्हारा उत्तर सही नहीं था। मान लो किसी बच्चे ने लिखा कि सूरज उत्तर में निकलता है, तो ये तो गलत है ना। तो सूरज उत्तर में निकलता है और तुम्हारा उत्तर सही नहीं था, यानी उत्तर शब्द का दो बार उपयोग हुआ, दोनों का अर्थ अलग-अलग। अब हम लोग अगला शब्द देखेंगे फल।
फल चुराना अच्छी बात नहीं है, मेहनत का फल अच्छा होता है। फल मतलब जो हम लोग खाते हैं फल, जैसे आम, नींबू या कुछ भी, केला, और एक फल मतलब जैसे उसका क्या बोलेंगे, मेहनत का फल, परिणाम। अब हम लोग अगला शब्द देखते हैं मगर। नदी में मगर है, मगर तुम उससे बचकर रहना। मगर यानी मगरमच्छ है, मगर मतलब तुम उसे बच के रहना। अगला शब्द है पर। पर वह नहीं आया, पक्षियों के पर नहीं काटने चाहिए। पर मतलब वो नहीं आया, और पक्षियों के पर मतलब पंख। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप लोग हेडिंग देख रहे हैं, छांटो। कविता की वे पंक्तियाँ छांट कर लिखो जिनसे पता चलता है कि काबुली वाला कुछ अलग तरीके से बोलता था। कुंजरीन उनसे कुंजरीन उनसे बोला, बेचारा ज्यों त्यों समझाकर। काबुली वाला कंजूस था, जातू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा। मिर्च बहुत तीखी थी, मगर मिर्च ने तुरंत जीभ पर अपना जोर दिखाया, मुंह सारा जल उठा और आंखों में जल भर आया। काबुली वाले को मिर्च के बारे में नहीं पता था। इसका उत्तर लेंगे, लाल लाल पतली पतली छीमी हो सीज अगर खाने की। काबुली वाले को पच्चीस पैसे की मिर्च चाहिए थी, तो हमको दो तोल छीमियाँ फ़कत चार आने की। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं। जैसा कि हेडिंग है, चार चार आना। चवन्नी मतलब चार आना, चार आना मतलब पच्चीस पैसे। तो एक रुपये में कितने पैसे? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे एक रुपये में सौ पैसे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब बताओ, जैसा कि हेडिंग है तो ये आपको बुक में यहाँ फिल करना है। अठन्नी मतलब आठ, यहाँ आपको बुक में दिया होगा, ये बुक में भी फिल कीजिएगा और कॉपी में भी ऐसे यहाँ डैश लगा दीजिएगा। इकन्नी मतलब एक, यहाँ एक आना। दुअन्नी मतलब दो आने, ऐसे इसको बुक में आपके दिया हुआ इसको भरना है और कॉपी में भी। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तुम कैसे पूछोगे, जैसा कि हेडिंग है, ये बुक का आपका बुक में दिया हुआ है। तुम बाजार गए, दुकानों में बहुत सी चीज़ें रखी हैं, तुम्हें दूर से ही अपनी मनपसंद चीज़ का दाम पता करना है, पर तुम्हें उस चीज़ का नाम नहीं पता। अब दुकानदार से दाम कैसे पूछोगे? तो इसका जैसे यहाँ पर बहुत सारी ये चीज़ें का देख रहे हो, बना हुआ है, तो हम चीज़ की ओर इशारा करते हुए पूछेंगे कि यह क्या है, किस काम आती है और कितने की है। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। बातचीत के लिए जैसा कि हेडिंग है, तो इसके अंदर प्रश्न है, काबुली वाले ने मिर्च को स्वादिष्ट फल क्यों समझ लिया? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, काबुली वाले ने इससे पहले लाल मिर्च नहीं देखी थी, इसलिए लाल लाल पतली फलियों को स्वादिष्ट फल समझ लिया। अब हम लोग दूसरा प्रश्न देखते हैं, सब्जी बेचने वाली ने क्या से सोचकर उसे झोली भर मिर्च दी होगी? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, सब्जी बेचने वाली ने सोचा होगा कि इसे घर पर लाल लाल मिर्च की ज़रूरत होगी, इसलिए उसने काबुली वाले को झोली भर मिर्च दी होगी। अगला प्रश्न है, सारी मिर्च खाने के बाद काबुली वाले की क्या हालत हुई होगी? इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, सारी मिर्च खाने के बाद काबुली वाले की हालत बहुत ख़राब हो गई होगी। वह सीसी करता तथा आँखों में पानी पोंछता हुआ परेशान हो रहा होगा। अगला प्रश्न है, अगले दिन सब्जी वाली टमाटर बेच रही थी, क्या काबुली वाले ने टमाटर खाया होगा? इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, काबुली वाले ने टमाटर बेचने वाली से टमाटर लेकर नहीं खाए होंगे, क्योंकि दूध का जला छाछ भी फूंक कर पीता है। हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। जैसा कि हेडिंग है, आगे पीछे। कुंजरीन से बोला ज्यों त्यों कुछ समझाकर, इस पंक्ति को ऐसे भी लिख सकते हैं, बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझाकर कुंजरीन से बोला। अब इसी पंक्तियों को फिर से लिखो। हमको दो तोल छीमिया फ़कत चार आने की, तो हम इसको कैसे लिखेंगे? हमको फ़कत चार आने की तोल दो छीमिया। वह खाता ही रहा मिर्च की छीमी को सिसियाते, तो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, मिर्च की छीमी को सिसियाते वह खाता रहा। जातू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा, तो इसको हम लोग लिखेंगे, मैं खाता हूँ पैसा, जातू अपनी राह सिपाही। एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी, तो इसको हम लोग लिखेंगे, लोग एक कहानी एक काबुली वाले की कहते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हेडिंग है, मुंह में पानी। लाल लाल मिर्च देखकर काबुली वाले के मुंह में पानी आ गया। तुम्हारे मुंह में किन चीज़ों को देखकर या सोचकर पानी आ जाता है? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, पीले पीले आमों को, नए कपड़े को, रसगुल्लों को, केक, चॉकलेट को, कोको कोला को, पिज्ज़ा को, यानी इन सब चीज़ें देखकर बच्चों के मुंह में पानी आ जाता है। तो आप इन अब इन प्रश्न उत्तर को याद करेंगे और इसको कॉपी में भी लिखेंगे।